हमारे सभी दर्शकों को सादर प्रणाम, जय श्री कृष्ण। आज हम विवाह में देरी, शादी में देरी के एक छोटे से लेकिन बहुत महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा करेंगे। आज का जो विषय है यह देखने में बहुत सामान्य सा लगता है, लेकिन इससे बड़ी-बड़ी समस्याएं होती है, तलाक तक की स्थितियां भी बन जाती है। तो इस स्थिति को समझना बहुत ज़रूरी है। जब भी मिलान के लिए कुंडली आती है तो वहाँ पर इस स्थिति को अवश्य देखें। यदि आपकी कुंडली में या आपकी संतान की कुंडली में इस प्रकार की स्थिति है तब भी समस्या रहेगी। और आप यदि मिलान करते समय ध्यान नहीं देते हैं और जो कुंडली मिलान के लिए आई है आपकी संतान के लिए, और उस कुंडली में भी इस प्रकार की समस्या है या इस प्रकार की स्थिति है तो उससे आपको सावधान रहना होगा, अन्यथा फिर बाद में आपको किसी भी प्रकार का समाधान नहीं मिल पाएगा। तो अक्सर छोटी-छोटी स्थितियां भी बड़ी दुखदाई हो जाती है और उन पर ध्यान लगाना बहुत आवश्यक होता है। आज जो योग बता रहा हूं, इस योग से अन्य भावों पर भी बुरा प्रभाव पड़ता है। और दूसरी बात यह भी कि अन्य जितने भी भाव हैं कुंडली के, उन भावों की स्थिति भी इसी प्रकार से देखनी चाहिए। तो यह एक बहुत सटीक और सुंदर सूत्र है, इसको आप याद रखते हैं तो बहुत अच्छी स्थिति मिलान में रहती है, इसे छोड़ना ही शुभ रहेगा। और यदि आपकी ही संतान की कुंडली में इस प्रकार का योग है तो विवाह में देरी होगी ही। और जो और जो पूर्व में मैंने उपाय बताए हैं विवाह से संबंधित, उन वीडियो को आप अवश्य देखें। ऐसे दर्शक जो पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं, आप उन वीडियो को भी अवश्य देखें जिनमें मैंने विवाह से संबंधित उपाय भी बताए हैं, तो उन्हें आप करेंगे तो आप लाभान्वित होंगे। तो समझते हैं इस छोटे से सूत्र को। आपको अपनी लग्न कुंडली ही देखनी है, अन्य कोई भी कुंडली नहीं देखनी है। यहाँ पर आप देखें कुंडली, नीचे कुंडली है, ऊपर राशियां, राशियों के स्वामी लिखे हुए हैं। तो इस स्थिति को तो आप समझ ही रहे हैं, हमेशा बताता हूँ। लेकिन दूसरी स्थिति नीच वाली, नीच ग्रहों की स्थिति को अवश्य समझें। जो सात प्लेनेट हैं उनकी नीच राशि को समझें। जैसे सूर्य है तो वह तुला राशि पर नीच का होता है।
तुला राशि का सीधा संबंध है सात नंबर अंक। चंद्रमा आठ नंबर वृश्चिक राशि पर बैठा हुआ है तो नीच का कहलाता है। मंगल चार नंबर कर्क राशि पर बैठा हुआ है तो नीच का होता है। बुध बारह नंबर मीन राशि पर यदि नीच का बैठा हुआ है तो यह स्थिति भी शुभ नहीं होती है। मीन राशि पर बुध नीच का होता है। गुरु मकर राशि दस नंबर अंक पर बैठा हुआ है कुंडली में तो नीच का कहलाता है। शुक्र छह नंबर कन्या राशि पर नीच का होता है और अंतिम शनि मेष राशि एक नंबर पर नीच का होता है। तो ये जो नीच की स्थितियाँ हैं आप उतार लें, लिख लें किसी पेज पर। और इससे पूर्व भी मैंने नीच उच्च राशियों के बारे में बताए हैं, उनकी स्थितियाँ बताई है। वो जानकारियाँ यदि आप चाहते हैं तो वे सारे वीडियो यहाँ पर इस चैनल पर उपलब्ध हैं। लेकिन यदि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तभी वे सारी जानकारियाँ आप तक पहुँच पाएगी। तो नीचे सब्सक्राइब का लाल बटन है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो सारी जानकारियाँ समय पर मिल पाएगी। तो आपको देखना है सप्तम भाव, क्योंकि विवाह का भाव सप्तम भाव ही है, उसी पर नज़र डालनी होगी सबसे पहले। सप्तम भाव का स्वामी आप देख लें कुंडली में जहां कहीं पर भी बैठा हुआ है। एक बात आप समझ लें कि सप्तम भाव का स्वामी यदि छठे भाव में बैठा है, बारहवें भाव में बैठा है तो अपने आप स्थिति खराब रहती ही है। विवाह में देरी होना आम बात है, अट्ठाईस साल तीस साल उम्र होना आम बात है। यदि सप्तम भाव का स्वामी छठे भाव में या बारहवें भाव में, कुंडली के बारहवें भाव को आप ध्यान से देखें, छठे भाव को यहाँ पर ध्यान से देखें। सप्तम भाव में जो भी अंक लिखा हुआ है, जो राशि लिखी हुई है, उसका स्वामी इस चार्ट में आप ऊपर देखकर समझ सकते हैं। लेकिन आज का जो छोटा सा सूत्र है उसका संबंध है नीच स्थिति से। तो सबसे खराब स्थिति क्या होती है उसे आप समझें। आपकी कुंडली में सप्तम का जो स्वामी है, कोई न कोई स्वामी तो होगा ही, इन सात ग्रहों में से ही होगा। यदि वह कुंडली में नीच स्थिति में है, नीच राशि पर बैठा हुआ है, पहली स्थिति तो यह समझें। और दूसरी स्थिति कि जहां जिस राशि पर वह नीच का बैठा हुआ है उसका स्वामी भी यदि नीच का हो जाए तो बहुत बुरी स्थिति होती है।
इस बात को आप अच्छी तरह से समझ लें, और यदि आपको समझ में ना आए तो एक उदाहरण आप देख लें। यहाँ पर आप यहाँ पर देखें तुला लग्न की कुंडली। आप देखेंगे अब कुंडली एक तुला लग्न की, सात नंबर लग्न में लिखा है, एक नंबर सप्तम भाव में लिखा हुआ है। तो सप्तम का स्वामी कौन हुआ? मंगल, क्योंकि एक नंबर अंक सप्तम भाव में लिखा हुआ है। और मंगल इस कुंडली में चार नंबर अंक नीच राशि पर बैठा हुआ है, तो यह स्थिति खराब है। और अब आप देखेंगे कि मंगल जिस राशि पर बैठा हुआ है, कर्क राशि पर, उसका स्वामी आप देखेंगे कुंडली में चंद्रमा, तो वह भी दूसरे भाव में नीच राशि वृश्चिक राशि पर बैठा हुआ है। वैसे तो चंद्रमा का वृश्चिक राशि पर बैठना समस्या देता ही है, ऐसी स्थिति में कहीं न कहीं व्यक्ति को समस्या रहेगी, लेकिन जिस भाव में बैठा हुआ है वहां पर ज़्यादा समस्या होगी। अब इस कुंडली में आप देखेंगे तो चंद्रमा दूसरे भाव में कुटुंब भाव पर ही नीच का बैठा हुआ है। क्या करें, वृश्चिक राशि वहीं पड़ती है। और दशम भाव में मंगल बैठा हुआ है कर्क राशि पर नीच का। तो ये स्थिति जो है सबसे खराब स्थिति होती है। कहीं कहीं ऐसी स्थिति नहीं भी बनती है, जैसे मेष लग्न की कुंडली हो तो उसमें सप्तम का स्वामी शुक्र बनेगा, वह छठे भाव में नीच का होगा। लेकिन छठे भाव का स्वामी बुध यदि बारहवें भाव में बैठा हो तो नीच का होगा, लेकिन ऐसा कभी होता नहीं है, क्योंकि शुक्र से आगे पीछे भावों में ही बुध होता है। शुक्र से सात घर दूर कभी भी बुध नहीं होता है। तो इस बात को भी समझनी होती है। लेकिन यदि बुध इस कुंडली में, जैसे मैं, जो मैं बात कर रहा हूँ मेष लग्न की कुंडली, ये तो तुला लग्न की कुंडली है, लेकिन मेष लग्न की कुंडली मान लीजिए लग्न में एक का अंक है, सप्तम में सात का अंक है, और शुक्र यदि छठे भाव में नीच राशि पर बैठा हुआ है लेकिन बुध भी कहीं अस्त है, तो स्थिति बहुत ज़्यादा खराब हो जाती है। इसे भी समझना होता है। हाँ, इस स्थिति में सुधार वाली स्थिति तब बनती है जब सप्तम भाव में शुभ ग्रहों की दृष्टि हो। और खराब स्थिति और ज़्यादा तलाक वाली कब बन जाती है कि सप्तम भाव में भी यदि राहु केतु में से कोई प्लेनेट बैठा हो या सप्तम भाव का शत्रु कोई ग्रह बैठा हो तो और भी स्थिति खराब हो जाती है। यदि चौथे भाव में सातवें भाव में, नवें भाव में पाप ग्रह बैठे हों तो स्थितियां और ज़्यादा खराब हो जाती है, उसको भी समझना पड़ता है। यदि सप्तम भाव का स्वामी लग्न कुंडली में अच्छी स्थिति में है, लेकिन नवमांश कुंडली में जो डी नाइन चार्ट है उसमें यदि नीच राशि पर है तो उसके जो फल हैं, शुभ फल, वे नहीं मिल पाते हैं, वहाँ भी वैवाहिक समस्या रहती है। तो ये जो छोटी-छोटी बातें हैं इन पर ध्यान देना होगा। जब कुंडली मिलान करते हैं तो इन स्थितियों को भी समझना पड़ता है। लेकिन क्या करें, अब बहुत सी स्थितियां ऐसी हो जाती है कि यदि लड़की की उम्र या लड़के की उम्र 35 साल से ऊपर हो चुकी है और मिलान फिर कम आते हैं तो क्या करें, जो आया उसी से विवाह करें। और फिर अगर वहाँ पर ये सारी स्थितियाँ देखने लग जाएंगे तो और ज़्यादा देरी वाली स्थिति, तो वहाँ पर आपको थोड़ा सा खानदान पर ध्यान अवश्य देना होगा। क्योंकि आजकल मैं आपको पूर्व में ही बता चुका हूँ कि लोग बिना सोचे समझे, आजकल बच्चे पढ़े लिखे हैं, बहुत अच्छी एजुकेशन ले चुके हैं, उनकी सैलरी भी लाखों में है, बहुत अच्छी सैलरी है, तो वहाँ पर वे अपने समाज के अलावा अन्य समाज में भी रिश्ता करने को तैयार हो जाते हैं। तो वहाँ पर अननोन फैमिली होती है, जान पहचान वाली फैमिली नहीं होती है। और आप देखते ही हैं आजकल तो इंटरनेट के माध्यम से मिलान आते हैं, वहाँ आपके सामने सुंदर चित्र होते हैं लड़के लड़कियों के, और सामने जब देखते हैं तो स्थितियाँ अलग-अलग हो जाती हैं। तो ये सारी बातें भी ध्यान में रखनी होती है। केवल कुंडली मिलान ही नहीं, उसके बाद वाली स्थितियाँ, जैसे आप जिस परिवार को देख रहे हैं वह भी खानदान अच्छी हो तो सारी स्थितियाँ अच्छी रहती है। जहाँ भी आप रिश्ता कर रहे हैं, जिस लड़की या लड़के के साथ, उसके कोई भाई बहन है, वे शादीशुदा है या नहीं, यदि हैं तो उनकी स्थिति कैसी है, अच्छी है या बुरी, उसको भी अवश्य देखना चाहिए। माता-पिता की भी स्थिति देखनी चाहिए कि कहीं माता-पिता अलग-अलग तो नहीं रहते हैं। बहुत सी बार ऐसा भी देखा है हमने कि माता-पिता में आपस में बनती नहीं, माँ बेटी के साथ कहीं अलग रहती है और बेटी बिल्कुल अकेली स्थिति में है। तो वहाँ पर भी परिवार की पूरी पड़ताल करें। ज़रूरी नहीं कि वे खराब ही होंगे, लेकिन परिवार की पड़ताल अवश्य करें। तो रिश्ता करते समय सारी सावधानियां रखनी पड़ती है। कुंडली तो है ही, लेकिन जो दूसरी स्थितियां होती है, जनरल बातें, उनको भी ध्यान में रखना होता है। ऐसे नहीं कि आंख मूंद कर आप कोई काम कर लें और फिर बाद में आपको पछताना पड़े। तो यदि आपकी संतान की आयु बहुत अधिक हो चुकी है तब भी आपको जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए। दो चार छः महीने लेट हो जाए तो कोई हर्ज की बात नहीं है, लेकिन सावधानी पूर्वक मिलान करें।
और मैंने आज आपको स्थिति बताई है कि सप्तम भाव का स्वामी जहाँ कहीं पर बैठा हुआ है वहाँ पर नीच की स्थिति में है, और जहाँ बैठा हुआ है वहाँ का स्वामी भी यदि नीच राशि पर बैठ जाए तो यह स्थिति खराब होती है। इसमें भी विवाह में देरी और विवाह के बाद भी पति पत्नी में तनाव की स्थिति रहती है। उनका एक दूसरे के प्रति जो व्यवहार है अच्छा नहीं रहता है। और एक बात और है कि सप्तम का स्वामी जहाँ कहीं बैठा हुआ है वहाँ पर उसकी अच्छी स्थिति है, लेकिन उस जिस राशि पर सप्तम का स्वामी बैठा हुआ है उस राशि के स्वामी को भी देखना पड़ेगा। ज्योतिष का यह नियम है। मान लीजिए लग्न का स्वामी भाग्य स्थान में बैठा हुआ है, बहुत अच्छी स्थिति है। लग्न कुंडली प्रथम भाव का स्वामी भाग्य स्थान में बैठा हुआ है, बहुत अच्छी, अच्छी स्थिति है, या केंद्र में ही है, अच्छी स्थिति है, या पंचम भाव में है, अच्छी स्थिति है। लेकिन मान लीजिए लग्न का स्वामी भाग्य स्थान नवम भाव में बैठा हुआ है, लेकिन नवम भाव का स्वामी कहीं बुरी स्थिति में है, अस्त है या नीच राशि पर बैठा हुआ है, तो वहाँ जितने अच्छे फल मिलने चाहिए नहीं मिल पाते। पंचम में बैठा हुआ है लग्न का स्वामी, या पंचम का स्वामी लग्न में बैठा हुआ है, लेकिन लग्न का स्वामी छठे आठवें बारहवें में कहीं बैठा हुआ, तो व्यक्ति की शारीरिक स्थिति ही अच्छी नहीं। तो पंचम भाव से हम दूसरी स्थिति देखेंगे तो वह मामला बैठ नहीं पाएगा। तो यह जो डबल स्थिति है यह देखनी भी बहुत ज़रूरी है। और यह केवल सप्तम भाव के ही, जो सप्तम भाव है उसके लिए ही नहीं, बल्कि अन्य भावों में भी इसी स्थिति को देखना पड़ता है। और यदि सप्तम भाव में शुभ ग्रहों की दृष्टि है तो स्थितियां अच्छी रहती है, और पाप ग्रह सप्तम भाव में है तो बुरी स्थितियां रहती है। यदि यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।